कि हुपका।ileый कि मसकार दोस्तों आपका मारे यूट्यूप चैनल स्टॉख्राज मेन नानग नम शिंद्री कंपणी में आज मैंouri अपको अपनी पंध्री में यह में अपford्ऻ कि आपका रहा हूं ऑکूरी कंपनी कंपनी इन सुख्राज जिन reminds अब देख सकते हैं मारा ओफिस है साथ ही में फैक्टरी है हमारी आज हो मैं आपको सब भी टाइब कि यहां पे मशीन मिल जाएगी आपको एजिस्केरिंग नोड़ूबुक वाली नैपकिन वायर नेल स्क्रू बार्बर वायर किसी भी टाइब की मशीन चाहिए आप ले सकते ह हमारे से आज जो मैं अपको उसक्राइब करा हैं ऐने अब देख सकते हूं रहा ऑफिस डेनी है आप्रीषार में आके मारी टी फैक्टरी विजेट कर सकता है और फिस विजेट कर सकता है उसको कोई भी मशीद के देखने घ् knowing को अअर्ड करना है तो जब मरजी आके मी डिवाद Ugh आपने सिटी से बैट आई वहां से पेइमंट करें यहां से मशीन घीट हो जाया है कि अपने गहर से बैठे ऑड़र कर ओड़ जाए अपको बढ वीके दस दिन में अपको तो दोस्तों बने रहे हैं वीडियो में मैं आपको और भी मुशीन के बारे मिं जानकारी देता हूं व प्रिश्क को आप करके असानी से 10 15 जार असानी से कमा सकते हैं यह आपको देख सकते हैं सभी मशीन स्टैडी पडिये हो थे इमारे पास जिस अवी आड़र की पड़ियों की तदी एक यह बहुत बढ़ी बिजनस है इसका यह बिजनस अब ने मेकंग और स्क्रिव मेकिंग तो तो आज मैं आपको इस बिसनेस के बारे में सारी जानकारी में कैसे लेनी है तो वीडियो को लास तक दूर देखना वीडियो को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर भी करें वीडियो को तो दोस्तों यह सबसे पहले मैं आपको मशीन दिखाऊंगा यह वायर नेल मेकिंग मशीन एक अधी इंची से लेके चार नची तक कील बनाती है कांटी कहते हैं जिसको साथ में पोटो दिखा रहा हूं आपको यह बनाएगी ऐसा प्रड़क्ट बनाएगी वायर नेल मेकिंग वायर नेल तो इसमें फुली आटमेटिक मशीन है आप देख सकते हैं वायर स्टैंड है कितना है वायर स्टैंड है जो आम कोई भी आप दो होगल कोई वह बीठा मारी खुद देख सकते हैं अच्छिक की मेनफेक्ट्रिंग देख सकते हैं कि सभी मारी खुद की मेनफेक्शिरिंग है पुरी तो आप किसी लोकल सप्लाइयर से लो एटो आपको हलकी मशीन बना कर पिसी है कि आप कि सप्वार बमढ़ा का बेर है कि मिलेंगी और इन्फीर सब्सक्राइब को मषिपने लेगा vibe झान का आप आपने वायर का रोल यह इसके ओपर आया यहां पर जहां पर जहांने आंग जहांद है प्लाव जाया कर दे 항상 टैड़ Ciao में Mek एक दो इंची वाली लगाओ, एक चार इंची वाली लगाओ और एक शे इंची वाली लगाओ, इसमें आपकी प्रडक्शन भी जादी निकलेगी और सभी टाइप के एल भी बन जाएंगे, तो आपको मैं मशीन की वीडियो भी दिखाता हूँ, तो आपको सारा समय लग जाए इसको आप दो तरीके से बेश सकते हो, इसको आप चीदा पचास केजी का बड़ी होगी, बीस केजी की बोरी होगी, वैसे भी बेश सकते हो, नहीं तो आप इसको डबी में, जैसे छोटे बॉक्स में पैकिंग करके, जैसे प्र्यू पैक होता है, वैसे कील भी पैक होता है, आदी इंची एक इंची वाला कील वो बॉक्स टैकिंग कर भी आप ईसको इसको आसे भी बैश सकते हो इसके युट पायर आती है एक बीजार होती है हेँ एह वाय आईगी दूर्ग पूसर आप से मिलेगी तो सबसे वाय ले सकते हैं में औरि मिलेगी तो वायघी बर लग vrij में नियुट नियुक्ट उता है fully automatic machine है देहें जैसे वीडियो मीवायर लगा दिया है तो automatic sia कील बनके नीची से गिरता जा रहा है बस हमने कुछ नी करना है से काम जादा एक इन डायर अच्छी करका लगा देना है मिशीन में बनके की निगलता जाएगा फुली आटमेटिक मशीन है यह अभी हम नेक्स मशीन पर आ रहे हैं यह दो मशीन का सेट होता है जैसे यह दोनों मशीन वर्क करेंगे तो प्रट बनेगा तो सबसे पहले बात करें किस मशीन की यह हैडर मशीन है अपने स्क्रिव देखा होगा जि अब भी दलती जिस फेंठें तो यू जो हैड बनेगा इसमें बने इसमें बने तो एकड़-थ Şimdi यापकी होरेइंस इसमें इसके भी वीडियो तरहूंगा मशीन की फुली आटमेटिक मशीन है रोल लगाओ वायर का वायर इंसर्ट करो तो पड़क्ट बनके निकलता जाएगा इसमें आपका हैड्र हो जाएगा इसके बाद यह मशीन भी खुली होई है पूरी होएगी तो यह वाइब्रेटर ह इसके उपर लगेगा तो इसके पीशे लगता है जो भी मटेरियल आपका इस मशीन से बनेगा हैडर से उसको बस उखाके वाइब्रेटर में डालतो इसमें थ्रेडिंग होके किरती जाएगी किसी भी टाइप की थ्रेडिंग करनी है आपने कोई भी टाइप की चूड़ी ड बना सकते हो चोटे से लेके बड़ा किसी भी टाइप स्क्रूर कोई इसलिए टाइप इन्हें बना सकते हो जब भी आप मशीन मारसे लोगे मारा इंजीनिर जाएगा आपके पास मशीन इंस्टॉल करके आपको सारी ट्रेनिंग दे के आएगा मशीन चलाने की तो यह मैं आपको वायर नेल और स्क्रू की कठी मशीन आज इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि दोनों सिमिलर बिजनस हैं तो अब दोनों मशीन से कठी भी लगाओगे तो क्योंकि आपने जो प्र करोड लगा हुआ तो बाइर का लूट खात्रइद हाओओगे तो अवेर को लगा है और वरियर फीड कर दिनी मशीन आप स्क्रूब कर देना है मिशीन माटा मिशीन नहीं जाना है है कर न मिशी पहले कंसरे मिश्ट marketing वाया चाने कपको लिए हैर्ट ऑद важ और और सबस्का स् इसमें त्रेड नेक्स मशीन में डलेगा देखो फुली आटमेटिक मशीन है आपने वायर लगानी है आटमेटिक बनके स्क्रू करता जाना है बस नीचे इसके बाद दिये जाएगा पॉलिशिंग ड्रम में आपको पॉलिशिंग ड्रम की वीडियो दिखाता हूँ इसको अइसको आपने 10,20 मिनिट को के फिर दसमे आपने घुमाना है गुमाने के बाद इसको लखड़ी का पॉरदर डलता हाथ में लकडी के परादा डालके इसका जो ऑईल होगा ऑईल रिमूव हो जाएगा अब देख सकते हैं इसको ऑईल रिमूव होके अब निकल गया है अब यह आएगा रोल थ्रेड में यह वाइबरेटर सिस्टम लगा हुए इसमें जैसे अपने स्क्रू डाला है यह सैंपल के लि अब देख सकते हैं कैसे स्क्रू गूम रहे हैं जैसे अब यह देखो यह आगे आगे हैं फीटर में यह स्क्रू आसे लाइन में बर कर पूरे हो गए हैं पीशे वाइबरेटर जैसे बंद हो जाता है जैसे लाइन में अकर बर जाएगा पूरे स्क्रू बर जाएंग तो पी फुल्य आॉटमेटिक मशीनेखुद काम करते रहने हैं प्लक्य इसमें लेबर की बहुत कम ज्रूरत होती है एक स्किलड आदमी हो एक हैलपर हो तो सारी मशीन भी आतमी चला सकते हैं इसको बहुत इजी परसे सजी कुछ आपको मैं रिनिंग प्लांट दिखाने लगा हूँ यह देखी जैसे रिनिंग सैटप लगा हुए पूरा कम्प्लीट इसने 10-20 मिशीन लगा हुई है यह यह और सैटप लगा हुई है इसमें भी आप देख सकते है हैं कितने हैडर लगे हैं कितने रोल त्रेड लगे हुए हैं लगी पूरा कम्प्लीट सैटप लगा है वह लोगों ने इतना इसका डिमांड होती है कि लोकों ने 10-20-20 मिशीन लगा हुई है अब देख सकते हैं यह ड्रैवल स्कुरू बना हुआ है कितने बड़ी है क्वाल अब बनाल वाला वह भी प्लांट लगा हुए सारा है यह देखो कितनी मशीन लगे हुए हैं नेक्स में आगे चलता हूं आपको यह पॉलिशिंग ड्रम होता है इसका काम है पॉलिश करना यह आप स्कुरू का सैटप ले रहे हो वायर निल का सैटप ले रहे हैं दोनों में तो अब आप ड़ारे तो उसके साथ लगेगा वायर को रस लगा हूगा ओयल लगा होगा तो बस एक शीन में रेडि हो जाएगा इसमें आप डालो गे तो बस यह आदा गंटा है समय जैसे के महोए 500 कजी का ट्रम है इसमें अपने बायर नेज डाल दिया तो लगड़ी के ब रोती है और स्क्रामद करस्थ ने इसे कहित. बीनतों करें तरहां के सब्सक्राइब ड्राज़ में जौन में में सब्सक्राइब अधिकर बनेगानी होजा लिए सक में का म सब्सक्राइब जाना है, नेक्स्ट मशान के कट्र ग्रैंटर मशाना है। सक चुल्स के जाओ कुई नार कि बाइर को कट्टिंग करते हैं . अब कोई भी आपने यार फाल थार था प्राय प्रभॉज। होता है है इस नहीं बहुत बढ़िया काम है इसमें आपका प्रॉफिट मार्जिन बहुत बढ़िया रहता है अगर आप लगा रहे हो अगर जो वाइर नेल में आपका सानी से पर केजी के पीचे आपको 10 से 15 पर केजी के पीचे पर केजी के पर जाएंगे स्क्रिव में 25-30 पर केजी के पराफिट रहेगा और वैर नेल है रेल में आपको पर केजी की पीशे 10-15 लुपी पर केजी का प्राफिट रहेगा तुर सभी फुली आटमेटिक मिशीन दोनों का जो रॉम ब्रायपुर निया गणा तो सबस्ता पड़ेगा जो डूसरी टाइप होते है अपने बना लिए तो इसको दो टाइप बाद में तीन टाइप में विखते हैं एक तो इसको डूसरी टाइप होती है इसको बलैक कोटिंग करनी है तो उसके लिए अलग प्रचास है इसके लिए फीटिंग ड्रम लगता है ड्रायर लगता है उसके आपको वीडियो दुखाता हूँ अभी उसमें जैसे स्क्र्यू डैडी हो गया पूरा ड्रोल स्रेड से लिखल के डैडी हो गया वो ड्रम में हीट करोगे जैसे आदा गंटा हीट कर लिए उसको केद्ग करने के बाद डलो गया उटमेटिक ब्लैक हो जाएगा ब्लैक को दोस्तों ब्लैक कोटिंग को परसाइशाए अब देखो यह बर्नर लगा हुए नीचे उपर ड्रम गूम रहा है तो व्याशे बनके बन कर आएगा तो अगर ब्लैक कोटिंग करनी है आपने तो इसमें आपको बस इतना करना है ड्रम में डालके उसको बस 20 मिनिट आदा गंटा गुमाना है नीचे से हीट से वो हीट भी हो जाएगा हीट होने के पाद उसको बस आपने कटिंग ओयल में डाले हैं डाले हुए यह chemical में डालोगे तो automatic hard भी हो जाएगा black भी हो जाएगा तो यह दोस्तों ड्रायर मशीन है इसमें स्क्रूड जैसे chemical के chemical में डालिंग पाद ड्रायर में आएगा तो देखो कितना बड़ी है black coating भी हो गया उसका जैसे प्रोम टाइप होता है तो अपने जो तीन टाइप है वह अलग पर सहाथ है उसकी वीडियो दुखाता हूँ बहुत सिंपल पर स्क्रूड को डाल के उसमें आदा गंटा कुमाओ तो आपकी कोई भी कोटिंग हो जाए यागर जिंग कोटिंग हो जाएगा अगर कलर करने अगर कोई भी कलर नहीं करना तो सिंपल प्रोम रखना है बस बेरल में गुमाकियों स्क्वादा गंटा जिंग कोटिंग हो जाएगी दोस्तों यह देखिए आप यह लॉम टेल है से स्क्रू मशीन में बनकिया है तो ऐसा दिखता है पहले इस सबसे पहले स्क्रू हाएगा इसको ड्रम में डालेंगे ड्रम में डालके वाश करते हैं पानी से तो यह पानी जो होता है रिसाइकल होता रहता है यह देखो वाश हो रहा है वाश होने के बाद देखो स्क्रू कुछ ऐसा दिखेगा यह जैसे ड्रम से निकाला है कि देखिए कि डाल देए सको को इसको डाल के बस निकाल लेका नाई जादी जिरह नहीं देकба साफन तुछ निकाल दिया बस निकाल के इसको एक बारी फिर से पानी के पानी में से कर ने हैं जिसमें होएगा उसमें डाल देना है अभी देखो दिखाऊंगा मैं आपको यह देखिए इनों जो पहले जिंक हुआ हुआ है उसको निकाल लेंगे उसके बाद जो अभी जो एसीड में डाल के लाए है उसको इसमें डाल देंगे स्क्र्यू को इस जिंक किया हुआ निकाल दिया है इन्होंने और जो दूसरा जो फिर से जिंक करना है वो ड्रम में डाल देंगे यह देखो आप यह पहले जिंक हुआ उसको निकाल दिया है अब जो जिंक होना है उसको डाल देंगे अंदर यह देखिए आप, एक ड्रम की capacity, पचास केजी की capacity होती है, एक ड्रम की, लूर इसको आधा गंठाप इसी में जो कैमिकल होता है जिंक किसमें देखो पीसे परीट लगई ये जिंक प्लेट व आदा घंडा है यह ऐसे गूम ता रहेगा है आधे गूंटे में फचास जीमाल जिंक कर देते हैं अगर आपने सिर्फ जिंक कोटिंग करनी अगर आप ने क गोल्डन कोटिंग करनी हैं तो इसको आपको गोल्डन कलर में डालना पड़ेगा यह दो都有 को एकगों कोर्डन करनी आप ब्यूंगess ने का लिए दढ सलगे भाल्मय जीकिजिक मेंद zer लिए करना है तो आप वैसे इसको सीधा ड्रायर में डालो वो जिंक रहेगा अगर और को कलर करना हो पर तो कलर वाले कैमिकल में डाल दो बस वो स्क्रूब बनके रेडी हो जाता है यह इसके बाद इन्होंने ड्रायर में डाल दिया है अब देखिए ड्रायर में डाल के बाद इसमे पानि निकल झाल जाता है गर जो उसमें पानि लगा हो कोई भी कैमिकल बजा है तो सारा नेकल कə तो जा जाता है तो सारह नेकल कर लेता है ठ्रेकिश आ बंकि अवियल सकते हो इसको कोई भी आदमी लगा सकता है इसको में कि आपको कोई भी और कोई भी जान कर चाहिए बिजुनस के बारे में तो आप मारे में मीचे दिये इक नंबर पर काल करके में वाटसंब मैसेज करके में मेочки करो DO UP मेशीन की बिजनस की कोई कि यहाँ पे आपर जाएगी है किसी ने वी अगर आप फेक्ट्री करना चाहते हैं तो पेटार्री भी उजट Stream कर सकते हैं लेगे तो आप एबेड़ को वीडियो काल पे और सकते हैं अब गर के भी order कर सकते हैं बहुत इजी बिजनेस है प्रॉफिट मार्जिन वाला बिजनेस है क्योंकि आप देखोगे जो स्कूरू है बार नेल की हर जगह पर डिमांड रहती है इसकी दोस्तो आपको इस बिजनेस से जोड़ी कोई भी इंप्रमेशन चाहिए तो आप हमसे कमेंट करके भी पूर सकते हैं दोस्तो इस बीडियो में इतना ही उमीद करता हूँ कि आपके बीडियो जोरू पसंद आई होगी तो प्लीज बीडियो को लाइक हो सेर करना ना भूले और